जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग स्टैटिक gk के टॉप ट्वेंटी प्रश्नों को कवर करेंगे, जो कि बहुत सारे ऐसे एग्जाम है जहां पर ये सभी क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यदि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो आज का यह वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों मैंने इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन कवर कराए हैं ये सभी क्वेश्चन अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, जो कि बहुत सारे एग्जामों में बहुत बार पूछे गए, ठीक है। और आने वाले जितने भी एग्जाम्स होंगे दोस्तों, वहाँ पर भी आप सभी को ये सभी क्वेश्चन देखने के लिए अवश्य मिलेंगे। इसलिए आपसे मेरा एक ही रिक्वेस्ट रहेगा कि आप रिवीजन के उद्देश्य से आपको हर एक क्वेश्चन को पढ़ लेना है और आपको बताना है कि बीस क्वेश्चन में से कितने ऐसे क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सही सही कर पा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए टाइम को वेस्ट ना करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
और पहला प्रश्न फ्रेंड जो कि आपके स्क्रीन पर है कि सात टापुओं का शहर किससे कहा जाता है। दोस्तों आपको बताना है कि जो सात टापुओं का शहर है वो किससे कहा जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मुंबई को जो है वो सात टापुओं का शहर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ये सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। दोस्तों यहाँ पे टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन बताया जाएगा, जिसमें से आपको बताना है कि आप बीस क्वेश्चन में से कितने ऐसे क्वेश्चन है जिसका आंसर आप पहले से जान रहे। आप अपना स्कोर जो है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा। हो सकता है दोस्तों कि आप बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होंगे जिसका आंसर जो है वो आपको पहले से पता होगा, लेकिन आपका जो स्कोर है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखिएगा, ताकि मुझे पता चल सके कि कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जिसका स्कोर जो है वो बहुत अच्छा आ रहा है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत में पहला कृषि विज्ञान केंद्र कहाँ स्थापित हुआ था। दोस्तों भारत में पहला कृषि विज्ञान की बात करें तो ये जो पहली बार स्थापित किया गया था ये पुदुचेरी में स्थापित किया किया गया था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सर्वाधिक अम्लीय वर्षा किस देश में होता है। दोस्तों अब आपको बताना है कि सर्वाधिक अम्लीय वर्षा जो है वो कौन सा देश में होता है, ठीक है। ऑप्शन ये है ब्राजील, भारत, नॉर्वे या फिर पाकिस्तान। तो दोस्तों सबसे अधिक अम्लीय वर्षा की बात करें तो नॉर्वे में दोस्तों सबसे अधिक वर्षा होता है अम्लीय वर्षा। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। ये भी आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि यूरिया का रासायनिक नाम क्या है। दोस्तों आपको बताना है कि यूरिया है इसका रासायनिक नाम जो है वो क्या होता है। तो ऑप्शन यहाँ पे बी सही आंसर होगा, कार्बेमाइड, ठीक है। कार्बेमाइड जो है वो यूरिया का रासायनिक नाम है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला प्रश्न फाइव में है दोस्तों कि लूनी नदी पर स्थित जवाई बांध किस राज्य में स्थित है। दोस्तों काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है कि जो लूनी नदी पर स्थित जवाई बांध जो है वो कौन सा राज्य में स्थित है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो लूनी नदी पर जवाई बांध जो है ये कौन सा राज्य में है। तो फाइव का जो सही आंसर है वो हो जाएगा option number B Rajasthan, Rajasthan में स्थित है, ठीक है। राजस्थान की बात करें दोस्तों तो क्षेत्रफल के अनुसार देखा जाए तो यह भारत का सबसे बड़ा राज्य जो है वो राजस्थान है, ठीक है। यदि बात करें कि जनसंख्या के अनुसार सबसे बड़ा राज्य कौन सा है तो उत्तर प्रदेश जो है दोस्तों यह जनसंख्या के अनुसार सबसे बड़ा राज्य है, यह आपको याद रखना है, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि कडगम किस प्रदेश की लोक नृत्य है? दोस्तों ये जो कडगम है ये कौन से प्रदेश की लोक नृत्य, कौन से राज्य के लोक नृत्य है, ये आपको बताना है। तो राइट आंसर दोस्तों तमिलनाडु हो जाएगा, तमिलनाडु का ये लोक नृत्य है, ठीक है। अगला प्रश्न सेवेंथ में है कि भारतीय जागृति का जनक किसे कहा जाता है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, बहुत बार एग्जाम में ये सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं कि भारतीय जागृति का जो जनक है वो किसे कहा जाता है। तो राजा राम मोहन राय को दोस्तों भारतीय जागृति का जनक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जम्मू कश्मीर में उरी बांध किस नदी पर स्थित है? दोस्तों ये जो जम्मू कश्मीर में उरी बांध है ये कौन सा नदी पर स्थित है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो बात करें जम्मू कश्मीर में उरी बांध की दोस्तों, तो ये जो है ये झेलम नदी पर स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, झेलम नदी। अगला प्रश्न है कि कावेरी नदी का उद्गम कहाँ से होता है? दोस्तों जो कावेरी नदी है इसका जो उद्गम है, इसका जो स्टार्ट है, स्टार्टिंग जो है ये कहाँ से होता है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो कावेरी नदी की बात करें दोस्तों तो इसका जो शुरुआत है ये ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से होता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाले, इसलिए आप सभी लोग अच्छी तरीके से इन सभी क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न टेन में है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थान जैन धर्म से संबंधित है? यानी आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्थान जो है जो कि जैन धर्म से संबंधित है। तो टेन का सही आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, रतनगिरी, ठीक है। ये जो रतनगिरी है ये जैन धर्म से संबंधित है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि किस नदी को दक्षिण भारत के गंगा भी कहा जाता है? दोस्तों कौन सा ऐसी नदी है जिसे दक्षिण भारत का गंगा कहा जाता है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो गोदावरी नदी को जो है दोस्तों दक्षिण भारत का गंगा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। यदि बात करें दोस्तों भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी, तो गंगा नदी जो है यह भारत की सबसे लंबी नदी है, ठीक है। इस नदी की टोटल लंबाई की बात करें तो 2525 किलोमीटर इस नदी की टोटल लंबाई है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत के पहले राष्ट्रपति का नाम क्या था? काफ़ी ज़्यादा आसान क्वेश्चन है दोस्तों। भारत का पहला जो राष्ट्रपति थे वो कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है, जो कि भारत के पहले राष्ट्रपति थे। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखना है कि भारत के जो प्रथम प्रधानमंत्री थे वो कौन थे। इसका आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं हर एक स्टूडेंट का कमेंट पढ़ता हूँ, ठीक है। अगला प्रश्न है कि वायुमंडलीय दाब मापने का पैमाना क्या होता है? दोस्तों वायुमंडलीय जो दाब है वो इनमें से किससे मापा जाता है? तो बैरोमीटर से दोस्तों वायुमंडलीय दाब मापा जाता है। ऑप्शन नंबर ये सही आंसर होगा, बैरोमीटर।
अगला प्रश्न फोर्टीन में है कि गुरुत्वाकर्षण की खोज किसने की थी? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि गुरुत्वाकर्षण जो है इसकी खोज है, गुरुत्वाकर्षण का खोज किसके द्वारा किया गया था? तो न्यूटन के द्वारा दोस्तों गुरुत्वाकर्षण का खोज किया गया। ऑप्शन नंबर ये सही आंसर होगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मसालों का बगीचा किस राज्य को कहा जाता है? दोस्तों मसालों का बगीचा जो है वो इनमें से कौन सा ऐसा राज्य है जिसे मसालों का बगीचा कहा जाता है? तो केरल राज्य को दोस्तों मसालों का बगीचा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला प्रश्न है कि बिहार बंगाल से अलग कब हुआ था? दोस्तों बिहार जो है वो बंगाल से अलग कब हुआ था? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछा गया। तो बिहार जो बंगाल से अलग हुआ था वो 1912 ईस्वी में अलग हुआ था, ठीक है। कई बार क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है कि बिहार से झारखंड जो है वो अलग कब हुआ था? तो 15 नवंबर, ठीक है, 15 नवंबर 2000 ईस्वी को दोस्तों बिहार से जो झारखंड है वो अलग हो गया था, हो गया था, ठीक है। तो ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि हीराकुंड जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? दोस्तों ये जो हीराकुंड जल विद्युत परियोजना है वो इनमें से कौन सी नदी पर स्थित है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो ये महानदी पर स्थित है दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अमीबा में अमीबा में कुल कितने सेल यानी कोशिका होते हैं? दोस्तों ये जो अमीबा होता है इसमें टोटल कुल कितने सेल होते हैं? तो टोटल एक सेल होता है मात्र। ऑप्शन नंबर ये सही आंसर होगा। बात करें दोस्तों कोशिका का, तो कोशिका का जो खोज है वो सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक है, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में दोस्तों रॉबर्ट हुक के द्वारा किया गया था। ये भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि फिरोज शाह कोटला क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? दोस्तों ये, ये जो फिरोज शाह कोटला क्रिकेट स्टेडियम है ये इनमें से कौन सा शहर में स्थित है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो ये नई दिल्ली, हमारे देश की राजधानी नई दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि नागालैंड के मुख्य भाषा क्या कौन सी है? दोस्तों ये जो नागालैंड है इसकी मुख्य भाषा इनमें से कौन सी है? तो दोस्तों नागालैंड की बात करें तो अंग्रेजी वहाँ की मुख्य भाषा इंग्लिश है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
तो।
और आप 20 क्वेश्चन में से कितने ऐसे क्वेश्चन हैं जिसका आंसर आप सही सही कर पाए, अपना स्कोर जो है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखेगा, ठीक है। और इसी तरह और भी यदि आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानना चाहते हैं दोस्तों तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों इस चैनल के माध्यम से उन्हीं सभी क्वेश्चन को कवर कराए जाते हैं जो कि आपके एग्जाम से लेवल के होते हैं, जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उन लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।